हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। चलिए दोस्तों, आज बात करेंगे Cruise Missiles के बारे में कि Cruise Missiles काम कैसे करते हैं, इनके अंदर कौन से कौन से कंपोनेंट्स लगे हुए होते हैं, कौन सी टेक्नोलॉजी होती है जिसकी वजह से Cruise Missiles जो हैं वो इतने ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं कि आप एक पॉइंट उसको बता दें तो उसी पॉइंट के ऊपर गिरेगा, ना इधर ना उधर। इतने ज़्यादा एक्यूरेट ये कैसे हो पाते हैं, तो इसी के बारे में दोस्तों आज हम बात करेंगे। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को फटाफट कर दीजिए सब्सक्राइब, जिसका नाम है Sahi Jawab. नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो ये जो Cruise Missile है ये ballistic missile से थोड़ा सा अलग है। तो दोस्तों ballistic missile के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, आप इसी चैनल के अंदर देख सकते हैं। तो ये ballistic missile से थोड़ा सा अलग होता है। तो ballistic missile क्या होता है कि उसके अंदर एक लिमिटेड प्रोपेलेंट होता है जिसकी वजह से वो इनिशियल फेजेस में आपको उसको गाइड करना पड़ता है, जिसके बाद उसका एक बार प्रोपल्शन ख़त्म हो गया तो आप उसको डाइवर्ट नहीं कर सकते हैं, वो जहाँ पर आपने डिज़ाइन किया है वहीं पर जाके गिरेगा, आप उसका टारगेट चेंज नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों ये Cruise Missile के मामले में ऐसा नहीं होता है। अगर Cruise Missile जा रहा है और उसके रास्ते में रडार पड़ जाए तो वो अपना अल्टीट्यूड कम कर लेता है, जिसकी वजह से वो रडार की रेंज से बाहर हो जाता है, जिसकी वजह से रडार उसको ज़्यादा डिटेक्ट नहीं कर पाता है और जहां पर जाकर लगना होता है वो Cruise Missile वहीं पर जाकर लगता है। और साथ ही साथ Cruise Missile के अंदर कंटिन्यूअसली प्रोपल्शन होता है, तो इसकी वजह से आप बैठे-बैठे उसको गाइड भी कर सकते हैं, उसको मनूवर कर सकते हैं। तो मान लीजिए किसी एंटी मिसाइल सिस्टम ने उसके ऊपर फायर कर दिया तो आप उसको चकमा देकर उस हमारे मिसाइल की पूरी जो गाइड है वो बदल सकते हैं, उसकी दिशा बदल सकते हैं और जो सिस्टम है उसको चकमा दे सकते हैं। तो ये फ़ायदा होता है Cruise Missile का कि उसमें मनूवरेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा होती है और वो अपने अल्टीट्यूड रडार के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकता है, जिसकी वजह से वो रडार की पकड़ में ना आए। दोस्तों इन Cruise Missiles को unmanned self propelled guided vehicle के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये अपने आप को गाइड कर लेते हैं। इसके अंदर सारे सेंसर्स लगे हुए होते हैं, तो ये अपने आप ही सेंस कर लेता है कि कोई एंटी मिसाइल सिस्टम आपके ऊपर फायर कर रही है क्या, तो उसको कैसे डॉज किया जाए, क्या सामने रडार पड़ रहा है तो अपना अल्टीट्यूड कम करना है या ज़्यादा करना है, उसके हिसाब से वो अपने आप गाइड होता है और अपने आप टारगेट पे जाकर लग जाता है। इसकी वजह से उसको unmanned self propelled guided vehicle के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों अब हम थोड़ी सी Cruise Missile की हिस्ट्री भी जान लेते हैं। तो पहला जो Cruise Missile था वो यूएस आर्मी ने वर्ल्ड वॉर वन के वक्त में बनाया था। उसको उन्होंने नाम दिया था कैटरिंग बग। हालांकि उसका इस्तेमाल उन्होंने एक्चुअल जंग के अंदर नहीं किया, लेकिन उनका मकसद ये था कि कुछ ऐसा मिसाइल बनाया जाए जो कि आर्टिलरी के रेंज से बाहर है, लेकिन अगर एक जगह से फायर किया जाए तो बिल्कुल हमारे डिज़ायर्ड टारगेट के ऊपर ही जाके लगेगा और कुछ ऐसे फ्लाइंग जोन के अंदर से वो उड़ेगा जहां पर अगर पायलट वाला प्लेन हम चलाएंगे तो हो सकता है कि हमारे प्लेन को शूट डाउन कर दिया जाए और पायलट की जान चली जाए। तो उससे बचने के लिए यूएस आर्मी ने पहले इसका इजाद किया था, हालांकि उसको उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन जर्मनी ने वर्ल्ड वॉर टू के दौरान वी वन फ्लाइंग बॉम्ब के ज़रिए cruise missile को एक्चुअल शुरुआत कर दी cruise missile की। तो एक्चुअली उसका ओरिजिन हम वहाँ से देख सकते हैं कि वी वन मिसाइल में एक्चुअली उसका ओरिजिन है। हालांकि अमेरिका ने उसको पहले बनाया था लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं किया था, तो लोगों को ये पता नहीं था कि इसकी एक्यूरेसी क्या है या कैसे काम करता है। तो जर्मनी ने उसको यूज़ कर दिया, तो तब से ऐसा कहा जाता है कि वो उसका ओरिजिन है। तो दोस्तों अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं इनके लॉन्चिंग प्लेटफॉर्म्स के बारे में। तो दोस्तों ये जो मिसाइल है cruise missile, ये किसी भी प्लेटफॉर्म से आप फायर कर सकते हैं। एयर से फायर कर सकते हैं, यानी कि लॉन्ग रेंज जो बॉम्बर एयरक्राफ्ट होते हैं वो उसको कैरी कर सकते हैं। साथ ही साथ जो शॉर्ट रेंज फाइटर जेट होते हैं वो भी इसे कैरी कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आप ग्राउंड व्हीकल से इसको लॉन्च कर सकते हैं, आप सबमरीन से इसे लॉन्च कर सकते हैं, आप शिप से इसे लॉन्च कर सकते हैं। सबमरीन पानी के ऊपर हो चाहे पानी के अंदर हो, दोनों तरफ से वो इसे लॉन्च कर सकती है। तो इसकी यूजेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा वाइड है। और तो और ये बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होता है, सेल्फ गाइडेड होता है, सेल्फ प्रोपेल्ड होता है। तो इसकी वजह से भी ये बहुत ज़्यादा ईजी टू यूज़ हो जाता है और किसी भी प्लेटफॉर्म से आप इसको फायर कर सकते हैं। इसकी वजह से ये और भी ज़्यादा घातक बन जाता है। तो दोस्तों एक कदम आगे जाकर एक रशियन कंपनी है जिन्होंने इस cruise missile का एक वर्जन लॉन्च कर दिया, जो वर्जन किसी भी नॉर्मल कंटेनर शिप के ऊपर भी अगर आप इस cruise missile को लेके जाएंगे और एक नॉर्मल उसको प्लेटफॉर्म मिलेगा तो भी उस नॉर्मल कंटेनर शिप से भी आप उस मिसाइल को लॉन्च कर सकते हैं। यानी कि आपका कोई भी नॉर्मल कंटेनर शिप भी एक बैटल शिप में तब्दील हो सकता है। इतना बढ़िया उसका वाइड रेंज ऑफ यूजेबिलिटी है। तो दोस्तों जिस रशियन कंपनी ने इसका इजाद किया है उस रशियन कंपनी का नाम है कॉन्सर्न मॉरिन फॉर्मासिस्टिमा एजैट। तो ये उसका नाम है। इस कंपनी ने रशिया के अंदर इस सिस्टम को एक्चुअली कमर्शियली लॉन्च किया है कि आपके किसी भी नॉर्मल वेसल शिप के अंदर या किसी भी कंटेनर शिप के अंदर डालकर भी आप इन Cruise Missiles को लॉन्च कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा स्टेप है क्योंकि पहले के जो मिसाइल्स होते थे वो सिर्फ वॉरशिप के ऊपर से ही लॉन्च किए जा सकते थे, लेकिन इस सिस्टम के आने के बाद कोई भी नॉर्मल शिप भी अगर है उसके ऊपर भी आप इस cruise missile को लॉन्च कर सकते हैं, उसको लोड करके मार सकते हैं किसी को भी। दोस्तों अब देखते हैं कि इसके अंदर प्रोपल्शन यूनिट कौन सा पड़ता है। तो क्योंकि Cruise Missiles कंटिन्यूसली प्रोपल्शन के ऊपर रहते हैं तो इसके अंदर टर्बो फैन वाली इंजन या टर्बो जेट वाली इंजन का इस्तेमाल होता है, जो कि उसको सबसोनिक स्पीड तक लेके जाने के लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित होते हैं। इसमें से कुछ जो Cruise Missiles होते हैं उनके अंदर जो रॉकेट के अंदर मोटर इस्तेमाल होती है, प्रोपल्शन मोटर, वो भी इस्तेमाल की जाती है इनिशियल फेज़ के लिए, उसको एक सबसोनिक स्पीड तक लेके जाने के लिए, और उसके बाद वो उस टर्बो इंजन का इस्तेमाल शुरू कर देता है। दोस्तों अब Cruise Missile की अच्छाइयों के बारे में तो मैंने बात कर ली, लेकिन अब ये जानते हैं कि क्या इस cruise missile की कोई खामी भी है। तो इसकी सिर्फ एक ही खामी है और वो है एयरबॉर्न अर्ली डिटेक्शन सिस्टम। तो ये जो एयरबॉर्न अर्ली डिटेक्शन सिस्टम है, ये Cruise Missile को अगर Cruise Missile लोअर अल्टीट्यूड पे भी उड़ रहा है तो भी डिटेक्ट कर सकती है। इसके अलावा अगर कोई रडार है तो वो उसे डिटेक्ट नहीं कर सकता है अगर वो लोअर अल्टीट्यूड पे उड़ रहा है तो। तो दोस्तों ये एक ऐसे सिस्टम है जो कि इस Cruise Missile को मात वहाँ पर दे सकती है। हालांकि Cruise Missile अपने अल्टीट्यूड को बहुत ही बेहतरीन तरीके से अल्टर कर सकते हैं। तो कुछ Cruise Missiles जो है वो हायर अल्टीट्यूड से शुरू करते हैं और जैसे ही वो टारगेट के पास आते हैं अपना अल्टीट्यूड झट से कम कर लेते हैं और टारगेट के ऊपर जाकर लग जाते हैं। कुछ ऐसे भी मिसाइल्स हैं जो कि रडार के आने के बाद भी ऊपर नीचे होते रहते हैं, यानी कि रडार आ गया तो नीचे हो जाते हैं, रडार पास होने के बाद ऊपर चले जाते हैं। तो ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि जितना ज़्यादा हायर अल्टीट्यूड पे मिसाइल उड़ेगा तो वो उतना ही ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट होगा, उतना ही ज़्यादा जो है वो किलोमीटर्स तय कर पाएगा। अगर वो ज़्यादा लोअर अल्टीट्यूड पे उड़ता है तो वो ज़्यादा फासला जो है वो तय नहीं कर सकता है, क्योंकि उसका एक ऑब्वियस सा रीज़न है कि जितना ज़्यादा ऊपर से उड़ेगा तो उतना ज़्यादा थिन एयर होगा, तो आगे जाने के लिए उतना ही ज़्यादा कम रेजिस्टेंस लगेगा। जितना ज़्यादा लोअर अल्टीट्यूड पे उड़ेगा तो उतना ही ज़्यादा डेंस एयर होगी, जिसका ड्रैग उसको ज़्यादा पड़ेगा, जिसकी वजह से फ्यूल ज़्यादा जलता है। तो इसी की वजह से कुछ मिसाइल्स ऐसा करते हैं कि वो हायर अल्टीट्यूड पे उड़ना शुरू कर देते हैं, जैसे ही रडार आ गया तो वो नीचे हो जाते हैं, फिर से ऊपर हो जाते हैं। या कुछ मिसाइल्स ऐसे होते हैं जो पूरी तरीके से हायर अल्टीट्यूड पे ही उड़ते हैं, लेकिन जैसे ही टारगेट आ जाता है तो नीचे हो जाते हैं। तो दोस्तों इसको गाइड कैसे किया जाता है? तो इन मिसाइल्स के अंदर दो तरीके के या तीन तरीके के, मैं कहूँगा तीन तरीके के जो है वो सिस्टम्स इस्तेमाल किए जाते हैं गाइडेंस के लिए। तो उसमें से जो पहला है उसका नाम है टेरेन काउंटर मैचिंग, तो टेरेन काउंटर मैचिंग में होता यह है कि जिस टेरेन के ऊपर से वो मिसाइल उड़ रहा है तो वहाँ के पूरे टेरेन का मैप उस मिसाइल के अंदर फीड किया हुआ होता है। तो उसको कंपेयर करके वो मिसाइल ये अंदाज़ा लगाता है कि हमारे नीचे का टेरेन कैसा है और किस अल्टीट्यूड पे हमें उड़ना है, कहाँ पर उभार है, कहाँ पर खाई है, इस सभी का पता जो है वो इस सिस्टम की वजह से उस मिसाइल को पता चलता है और फिर वो अपने आप को उस तरीके से गाइड करता है। दूसरी जो सिस्टम इस्तेमाल की जाती है वो है जीपीएस। तो वो मिसाइल जो है वो सेम टाइम जीपीएस से कनेक्टेड होता है, तो मिसाइल को ये पता चल रहा होता है कि आगे कौन सा मोड़ है, क्या है, कैसा टेरेन है, वहाँ पर रडार है या नहीं, ये सब कुछ पहले से ही उसको पता चल रहा होता है। तो उसके मुताबिक वो अपने आप को मनूवर करता है, यानी कि अपनी दिशा को बदलता है और फिर जाकर अपने डिज़ायर्ड टारगेट के ऊपर हिट कर लेता है। दोस्तों, अगली जो सिस्टम इसके अंदर इस्तेमाल होती है उसका नाम है G L O N A S S. तो ये एक सैटेलाइट सिस्टम है जो कि डायरेक्टली वो मिसाइल को सैटेलाइट के साथ कनेक्ट कर देती है। तो सैटेलाइट उसको गाइड करता है कि अब कहाँ मुड़ना है, क्या करना है, और ये सैटेलाइट जो है वो पूरी तरीके से उस आर्मी के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। उनको भी दिखता है कि कौन सा टेरेन है, क्या है, रडार है नहीं है, तो उसके मुताबिक वो उसको गाइड कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा भी दो चार टेक्निक्स है जो इस मिसाइल को गाइड करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। उसमें से सबसे पहला जो है, जो कि, अ, मिसाइल जब हिट करने वाला होता है तब इस्तेमाल किया जाता है, वो है लेज़र गाइडेड। तो लेज़र से उस मिसाइल को गाइड किया जाता है, लेकिन इसके अंदर एक खामी है कि अगर वहाँ पर बहुत ज़्यादा डस्ट या स्मोक है तो लेज़र का जो बीम है वो पूरा टारगेट के ऊपर नहीं पहुँच सकता है, जिसकी वजह से जो मिसाइल है वो भटक सकता है अपनी राह से। तो ये एक खामी उसके अंदर है। दूसरा जो सिस्टम इस्तेमाल किया जाता है वो है टीवी सिस्टम। तो जो मिसाइल होता है उसके नोज़ के ऊपर एक छोटा सा कैमरा लगा हुआ होता है, तो जो ऑपरेटर होता है वो एक्चुअली उस कैमरा के थ्रू देख रहा होता है कि कौन से टेरेन में जा रहा है, वहाँ पर रडार है या नहीं, वो सब कुछ कैमरा के थ्रू उसको दिखता है। उसके मुताबिक वो जो ऑपरेटर है बिल्कुल एक खिलौने वाली रिमोट कंट्रोल कार की तरह उस मिसाइल को मनूवर करता है और अपने डिज़ायर्ड टारगेट तक लेके जाकर फोड़ देता है। दोस्तों, ये जो टीवी वाला सिस्टम है, यानी कि कैमरा वाला जो सिस्टम है, इसका एक फ़ायदा और भी है, और वो ये है कि अगर ऑपरेटर को ये लगता है कि नहीं, इसको अबॉर्ट करना चाहिए, इस मिसाइल को हिट नहीं करना चाहिए, तो हवा में ही वो उस मिसाइल को अबॉर्ट करने का हुक्म दे सकता है और वो जो मिसाइल है वो अपने आप सेल्फ डिस्ट्रॉय हो जाएगा और टारगेट के ऊपर जाकर हिट नहीं करेगा। तो ये एक बहुत बड़ी सहूलियत टीवी सिस्टम के अंदर उनको मिलती है।
दोस्तों, और एक बहुत ही क्लेवर टेक्नोलॉजी इसके अंदर यूज़ की जाती है, वो है रडार सीकर। तो रडार सीकर दो तरीके के होते हैं, एक तो एक्टिव होता है और दूसरा होता है पैसिव। तो पैसिव क्या करता है कि किसी भी रडार से निकलने वाली जो फ्रीक्वेंसी है वो उस मिसाइल के अंदर वो कैच कर लेता है कि किस दिशा से ये फ्रीक्वेंसी आ रही है, तो उसके मुताबिक उसको रडार का पता चल जाता है और अपनी दिशा को वो मोड़ लेता है। और दूसरा जो होता है वो एक्टिव रडार सीकर, उसमें खुद की प्रोड्यूस होती है फ्रीक्वेंसी और वो जाकर दूसरे रडार के फ्रीक्वेंसी से टकरा जाती है, जिसकी वजह से ये अनुमान लगाया जाता है कि कौन सी दिशा से रडार के सिग्नल आ रहे हैं और कितने ज़्यादा दूरी पर हैं। इसकी वजह से वो डाइवर्ट अपने आप को ठीक तरीके से कर सकता है। इसके अलावा जो चीज़ इस्तेमाल होती है इसमें गाइडेंस के लिए वो है इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी। तो इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी के द्वारा इन मिसाइल्स के अंदर कुछ ऐसे सेंसर लगाए जाते हैं जिससे कि वो ये डिटेक्ट कर पाता है कि जहाँ पर हीट है वहाँ पर जाकर हमें हिट करना है या उसको हिट करना है। तो हीट एमिट करने वाली चीज़ कोई भी हो सकती है, कंटिन्यूसली चलने वाली मशीन गन हो सकती है, कोई रॉकेट इंजन हो सकता है, किसी गाड़ी का इंजन हो सकता है। तो जो भी गर्म चीज़ें उसको दिखती है तो वहाँ पर जाकर वो हिट करता है। हालांकि ये जो इंफ्रारेड सिस्टम है ये उतनी ज़्यादा कारगर साबित नहीं होती है जहाँ पर बहुत ही क्लोज बैटल चल रही है, क्योंकि ये Cruise Missile तब ये डिटेक्ट नहीं कर पाते हैं कि कौन से हमारे साइड के हैं और कौन से उनके साइड के इंजन्स हैं या जो भी चीज़ें हैं वो उनके साइड की कौन सी है, हमारे साइड की कौन सी है। वो बस हीट को वहाँ पर फॉलो करता है, जिसकी वजह से ये मिसाइल उल्टे जिसने दागे हैं उसके ऊपर भी पलट सकते हैं। तो इसकी वजह से ये जो सिस्टम है उतनी ज़्यादा कारगर नहीं है इंफ्रारेड वाली। तो दोस्तों, आखिरी जो सिस्टम इसमें गाइडेंस के लिए इस्तेमाल होती है उसका नाम है digital sense matching area correlation. तो ये जो सिस्टम है इसके अंदर वो अपने टारगेट को एक कैमरा के थ्रू देखते हैं और उस मिसाइल के अंदर पहले से ही उसके टारगेट का जो फोटो होता है वो फीड किया हुआ होता है। तो मिसाइल क्या करता है कि कैमरा से मिलने वाला फीड और जो इमेज लोड की है उसको मैच करके देखता है, अगर वो परफेक्ट मैच है तो वहाँ पर जाकर लग जाता है। तो ये एक आखिरी सिस्टम इसमें इस्तेमाल की जाती है जो कि गाइडेंस के लिए होती है। तो दोस्तों, अब आखिर में आते हैं इसके पेलोड की तरफ। तो इसके ऊपर भी जैसे आप ballistic missile में कुछ भी डाल सकते हैं, वैसे ही cruise missile में भी आप जो चाहे वो वेपन डाल सकते हैं। आप उसमें न्यूक्लियर वेपन डाल सकते हैं, बायो हजार्ड वाला वेपन डाल सकते हैं, केमिकल वेपन डाल सकते हैं और नॉर्मल एक्सपोज एक्सप्लोजिव वाला मटेरियल जो है वो भी आप उसके अंदर डाल सकते हैं और उसको ट्रिगर कर सकते हैं। तो इसकी वजह से उसके अंदर जो लोड कर सकने वाले जो वेपन्स है उसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और इनकी जो वहन क्षमता होती है, यानी कि कितने किलो के एक्सप्लोजिव ये लेके जाते हैं, तो ये उस पर्टिकुलर मिसाइल के क्षमता के ऊपर डिपेंड करता है।
कोई पर्टिकुलर Cruise Missiles कम क्षमता वाले होते हैं तो उनके अंदर शायद उतना ज़्यादा पेलोड आप नहीं कर सकते, लेकिन जो बड़े-बड़े होते हैं जिनकी रेंज भी ज़्यादा होती है उसके अंदर आप ज़रूर ज़्यादा जो है वो वेपन्स डाल सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको पता चल चुका होगा कि Cruise Missiles आखिर होते क्या हैं, कैसे काम करते हैं, इनके अंदर कौन सी कौन सी टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल होता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।